दोस्तों जल्दी से कर दीजिए वीडियो को लाइक और ये जो लाल वाला बटन है इसको दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में ये बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक ज़रूर कर दीजिए और यहाँ पे नीचे आके कमेंट बॉक्स में अपने गांव, शहर या राज्य का नाम कमेंट ज़रूर करें।
नमस्कार दोस्तों, फटाफट से जानेंगे कैसा रहेगा देश भर का मौसम, कहां पर होगी भारी बारिश और कहां पर आने वाला है भयंकर भारी आंधी तूफान। तो आज के इस वीडियो में जानेंगे उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, गुजरात, महाराष्ट्र, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, असम, आंध्र प्रदेश, गोवा, पश्चिम बंगाल, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, छत्तीसगढ़, सिक्किम, मेघालय और उड़ीसा, इन सभी राज्यों का मौसम काल कैसा रहने वाला है अगले आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों का। अगर आप भी इन राज्यों में से कहीं पर भी रहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने राज्य, अपने जिले, क्षेत्र का नाम जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके सही सही से जरूर से बता दीजिएगा, ताकि अगले आने वाले वीडियो में हम आपको आपके क्षेत्र से संबंधित मौसम की सही जानकारी, सटीक जानकारी आपको उपलब्ध करा सकें। और अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो जरूर से कर देवें और इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लेवें। तो दोस्तों, मौसम विभाग ने बताया है कि अगले आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान तमिलनाडु और पुडुचेरी के साथ ही तटीय आंध्र प्रदेश, केरल और तेलंगाना के कुछ हिस्सों में मध्यम से भारी बारिश होने की संभावना है। वहीं रायलसीमा और दक्षिणी आंध्र, कर्नाटक और लक्षद्वीप में भी अच्छी बारिश होने की मौसम विभाग ने जो है चेतावनी जारी की है। वहीं मौसम विभाग ने बताया है कि एक निम्न दबाव का क्षेत्र इस समय कोमोरिन और उससे सटे श्रीलंका के तट पर बना हुआ है। इस प्रणाली के अगले अड़तालीस घंटों के भीतर दक्षिण पूर्व अरब सागर में उभरने की भी उम्मीद है। इसके बाद सिस्टम उत्तर उत्तर पश्चिम की ओर आगे बढ़ेगा और अधिक चिन्हित हो जाएगा। वहीं पश्चिमी हिमालय पर बना पश्चिम विक्षोभ एक ट्रफ रेखा के रूप में चल रहा है। एक ट्रफ रेखा निम्न दबाव के क्षेत्र से तमिलनाडु होते हुए आंध्र प्रदेश और आंध्र तट पर पश्चिमी मध्य बंगाल की खाड़ी तक भी जा रही है। वहीं एक अन्य चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र उत्तरी पाकिस्तान और इससे सटे आसपास के इलाकों पर भी बना हुआ है। इसके अलावा दोस्तों फटाफट से बात कर लें कि बीते चौबीस घंटों का मौसम जो है कैसा रहा संपूर्ण भारत का, कहां पर बारिश हुई और कहां पर आंधी तूफान आया। तो मौसम विभाग के अनुसार पिछले चौबीस घंटों के दौरान उड़ीसा के अलग अलग हिस्सों में भारी बारिश देखी गई। तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल के कुछ हिस्सों में मध्यम से भारी बारिश देखी गई। वहीं कर्नाटक के कुछ हिस्सों और पूर्वोत्तर भारत के अलग अलग हिस्सों में भी हल्के से लेकर मध्यम बारिश जो है देखी गई है बीते चौबीस घंटों के दौरान। तो दोस्तों ये था संपूर्ण भारत का अगले आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों का मौसम का पूर्वानुमान। अभी आपके क्षेत्र का मौसम कैसा है और आप किस क्षेत्र से हैं वो मेरे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताइएगा, ताकि अगले आने वाले वीडियो में हम आपको आपके क्षेत्र से संबंधित मौसम की सही जानकारी, सटीक जानकारी आपको उपलब्ध करा सके। और अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो जरूर से कर दें और इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।